खास बात यह है कि प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी मैच जब टीम इंडिया हार गई तो इसके बाद प्रधान मंत्री ड्रेसिंग रूम में गए और ड्रेसिंग रूम में जाकर उन्होंने खिलारियों को धानस बनाया, उनसे मुलाकात की और उन्हें ये भरोसा दिलाया कि प लेकिन दुर्भागिवश हम ये मुकाबला नहीं जीत पाएंडिया जानता है कि किसी भी गरीब को या किसी भी निचले तपके के बंदे को उठा के सूपर स्टार कैसे बनाना है अच्छा खेले हैं अफसोस हुआ कि हरके इंडिया दस मैच जीतने के बाद एक मैच हरके वल्ल्ड कप से बार हो गया कोई मसला नहीं एक सो चालीस करोड की जंता रहती है तो हो सकता है गर वो इसी तरीके से लगके केलते रहे यह दफाए 2023 की टॉफ़ी नहीं हो सकते है लेकिन मेरा फ्याल हमाया दुखी होना नहीं बनता, इंडिया जो है वो बहुत अच्छा खेला है, हम अगर बात करें इंडिया की परफॉर्मस की, तो इंडिया ने दस के दस मैच जो है, वो विन की हैं, पेडियम बनाने की एक बात ही, मुहमाध शामी के नाम पे, अगर वो एक जैसा समझते हैं, तो वो टीम में उनकी है, तो आपको हम यहाँ बिठाएंगे, यहाँ पल्को पर बिठाएंगे, यहाँ सिर पर बिठाएंगे, लेकिन आपको खाबिल होना पड़ेगा, जब सभी प्लेयर डेसी नों में मौझूद थे उस समय भारती पधानमंत्री स्री नरेंदर मोदी जी ने उन प्लेयरों का होसला बढ़ाया जिसके बाद मुहमद समी ने मोदी जी कर गले लगकर इमोशनल हो गये और रो रहे थे जिसको देखकर सभी लोग सौक्ड हो गये कि बदला भारत का सपना था कि इस बार का वर्ड कप चैंपियन बनेगा लेकिन भारत का सपना सपना ही रह गया दिया का जो second last match था मुहम्मद शामी ने साथ विक्ते लेकर वन साइडिया को ये match जितवाया जिस पर इंडिया के एक स्टेट के सीम है يोगी जी उन्होंने अनौसमेंट किये कि मुहम्मद शामी के नाम का वो भारत के अंदर अपने स्टेट में स्टेडियम बनाने जा रहे है तो एज़ा मुस्लिम हमारे लिए कितनी काबले फखर बात है बीच में क्रैक्स पढ़ा कर जैसे उस बंदे ने स्ट्रगल किया और जैसे उसने अपनी बोलिंग को स्ट्रोंग किया है बिलीव मी ऐसा सदियों में सेंचुरी में एक या दो वार होता है बार बार नहीं होता हम कहते हैं हम नंबर वन बॉलर्स हैं देड़ महीने में पता लगया कौन कितने पानी में है इसी तरीके से इंडिया 12 पा इससे पहले वर्ड चेंपियन रह चुका है अच्छी क्रिकट इन्होंने 2023 में भी केली और आएंदा भी उनके पास ये कोई खत्म होने वाला सिलसला तो है नहीं उनकी यंग्स्टर आएंगे बेशक विराट कोली दख्किंग कोली हो सकते है कि वो वंडे क्रिकट से रिटार्मेंट ले ले रहे हम उनको बड़ा मिस करेंगे रोहित शर्मा ले ले हम उनको बड़ा मिस करेंगे लेकिन बाकी यंग्स्टर आएंगे शामी आएगा, सिराज आएगा, बुमर आएगा, शुमन गिल आएगा, शर्यास आएगा, केल राहूल लीड करेगा, मतलब चलता रहेगा इस सलसला एक सो चालिस करोड की जनता रहती है, तो हो सकता है गर वो इसी तरीके से लगके केलते और ये सबसे मेरे खाल सबको पता चले गया, फिल्डिंग में भी उनसे हुआ, और फिर बॉलिंग में भी वो जल्दी आउट नहीं कर सका, या मीडिया, इंडियन टीम, इंडियन जो पूरी स्पॉनसर्ड है, वो ये समझती है, कि हमने किस टाम किस प्लेयर को कैसे यूटि शमी की मिसाल ऐसी है, जैसे वो हारी सरॉफ का सिक्का चमका था ना, डेल स्टेन बाहर हुए थे और वहां से हारी सरॉफ को इन किया गया था, उसके बाद से आज तक हारी सरॉफ हारी सरॉफ होती है, हारी वो अलएदा बात है, हमारा हीरो है, वर्ल्ड कप में नहीं तो अब आप क्या कहेंगे किसी भी मुल्क में किसी भी चीज के राइट्स उनको ना मिलें ठीक है तो वो जाएंगे और ऐसी इंडिया में लेकिन इंडिया में एक खसूस मुसल्मान का एडिया है जहां पर मुस्लिम रहते हैं और अल आवर दा उनकी नेशन में फैले हुए त एशिया में टोफिया है लेकिन देखते हैं क्या बनता है बाकी लव यू इंडिया और एज़ा पाकिस्तानी हम भी उन से लाव करते हैं वो भी हम ऐसा लाव करें तो बहुत अच्छा होगा महमाद शामे की परफॉर्मस पर आप क्या कहना चाहेंगे डेफिनेटली उनके एजाज में एक स्टेडियम बनने जा रहा है तो अगर हम इस पूरे वर्ड कप का जाइजा लें तो आपने कैसी कार कर देगी पाई उनकी एजा इंडियन मुस्लिम इस तरह इस वर्ड कप में इंडिया के लिए रीर की हडी सावित हो गया ये इंडिया खुद भी एकस्पेक्ट कर रहा तो अजा इंडिया जीए जाएगा लाइक उनकी बैटिंग बोलिंग बहुत फों में थी पर खैर बैड लक किसमां इसका साथ दे जाए इंडिया ने प लगाए निया सिंगल डबल की या चोकेशी के लगाए हैं इसी तरह लाइक एक अच्छी केम देखने को मिली हमें इंडी की तरफ से हम यह आप भूजिए कि इंडिया वल्ड कप जीत है हार रहा है इंडिया को जीत किया हुआ है अपने मुलक के अंदर जैसे जैसे वो टीम अच्छा के लिया है पुछ कहना चाह रहे हैं आप क्या कहेंगे जो भी आश्चा के लिए ठीक है थीक है नब धूमें चड़ने के बाद फाइनल में जगा बनाई बट इंडिया ने अपने तुरूआउट दस के जैसा कि आपने वीडियो में देखा कि किस तरह से सभी लोग भारत की प्रसंसा कर रहे हैं कि भारत इतनी अच्छा खेल लही थी लेकिन लास्ट में ऐसा क्या हो गया कि भारत फाइनल नहीं जीत पाया वहीं आपको बता दै कि 2003 में यही कंडिशन हुआ था कि भारत और आउस्टेलिया का फाइनल हो रहा था लेकिन उस समय भी हम नहीं जीत पाये और एक बार फिर से 2023 में हमारा वर्टकप जीतने का सपना पूरी तरीके से तूट गया और जिस तरह से कल आउस्टेलिया ने पूरी तरीके से भारती टीम के आउट कर दिया इस वर्टकप से और जिस तरह से कल भारती टीम ने परदरसन दिखाया हम उस पे बात नहीं करना चाहते क्योंकि भारती लोग काफ़ी जादा अपने प्लेयरों के लेकर गुस्सा है लेकिन आपको बतादें कि जिस तरह से कल महारती पधान मंत्री सिरी नरेंद्र मोदी जी ने सभी प्लेयरों को काफ़ी ज़्यादा अप्रेसियेट किये और मुहम्मद समी ने मोदी जी के गले रखकर रोने लगे जिसके बाद सभी लोग सौक्ड हो गए कि मतलब एक ऐसा प्लेयर जो काफ़ी अच्छा प्रदर्सन किया पूरे वर्डकप में लेकिन छोड़ी चूक होने के कारण हम इसको मुकाबले को नहीं जीत पाए और हमारा वर्डकप का सपना नहीं पुरा हो का है लेकिन आपको बता दे कि जिस तरह से भारती टीम ने प्रदर्सन दिखाया है इस ओडियाई वर्डकप में उसको एप्रिसियेट करना चाहिए क्योंकि मतलब नौन इस्टाप दस मैच में दस मैच जीते थे लेकिन फाइनल भले ही ना जीत पाए हो लेकिन मतलब आस्टेलिया ने अच्छा खेला इस बज़े से उसने जीत लिया लेकिन भारत को ये मतलब वर्डकप जीतना चाहिए था लेकिन आपको बता दे कि 2011 के बाद हमारा यही शपना था कि हमारे वहां वर्डकप हो रहा है और हम जीत जाएंगे लेकिन ऐसा नहीं हो पाया और आस्टेलिया ने हमें हरा दिया वहीं आपको बता दे कि सभी प्लेयरों ने काफ़ी अच्छा पदरसन दिखाया लेकिन भले ही थोड़े चूक के कारड हम हार गये लेकिन वर्डकप का सपना हमारा सपना ही रह गया वहीं आपको बता दे कि जिसको लेकर पाकिस्तानी मीडिया भी काफी ज़्यादा डिसपॉइंटेड है कि भारत को जीतना चाहिए था लेकिन भले ही हम हार गये हों लेकिन जिस तरह से प्लेयरों ने प्रदर्सन दिखाया उसको हमें अप्रेसियेट करना चाहिए और हमें आगे गेम पर फोकस करना चाहिए हार तो होती रहती है सबी एक लोग को कोई किसी ने को हरना था और किसी को जीतना था और और ऑस्टेलिया ने अच्छा प्रदर्सन दिखाया और जीत गया खेर इस पर आपकी क्या राय है और आपको क्या लगता है कि भारत को जीतने चाहिए या नहीं खेर इस पर आपकी क्या राय है और आपको कैसा लगा मुहम्मद समी का भारती पदान मंतिर नरे नर्मोदी दी के सामने मिलते हुए देखकर हमें अपनी राइ कॉमेंड में जरूर दीजेगा और साथ ही हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कीजेगा मिलते हैं किसी अन्न वीडियो में तब तक के लिए जैहिन बनने मातरम